हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, एक नई नोटिफिकेशन आ रही है वेस्ट सेंट्रल रेलवे आरआरबी भोपाल की तरफ से। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये आपका वेस्ट सेंट्रल रेलवे का ऑफिशियल वेबसाइट है आपके स्क्रीन पर। और दोस्तों, हम लेटेस्ट नोटिफिकेशन में जाएंगे तो देखिए दोस्तों, रेलवे ने दो बड़ी अपडेट डाली है तीन तारीख तीन बारह दो हज़ार बीस के डेट में। तो दोस्तों, ये रही वो दो नोटिफिकेशन जो रेलवे ने डाली है। तो दोस्तों, नोटिफिकेशन में क्या है उसको पहले हम देख लेते हैं और उसके बाद नोटिफिकेशन में जाकर इंटर हम करेंगे और डिटेल में दोस्तों नोटिफिकेशन को हम पढ़ लेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहला नोटिफिकेशन वो आपका है केंद्रीकृत रोजगार अधिसूचना संख्या दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह के अंतर्गत ओबीसी नॉट वेरीफाइड आवेदकों के संबंध में महत्वपूर्ण सूचना। तो ये आपका पहला अपडेट रहा और उसके बाद सेकेंड जो अपडेट रहा वो देखिए यहाँ पर है, केंद्रीकृत रोजगार अधिसूचना संख्या सी ई एन दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह के अंतर्गत बायोमेट्रिक नॉट वेरीफाइड आवेदकों के अभ्यावेदन के संबंध में महत्वपूर्ण सूचना। तो दोस्तों, हम बारी बारी से दोनों नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। जो आपका पहला आपका नोटिफिकेशन है वो आपका है कि वैसे कैंडिडेट जो ओबीसी के तहत एक री मेडिकल के लिए अप्लाई किए थे, जिसमें कैंडिडेट्स को रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि उनका जो ओबीसी सर्टिफिकेट था वो वैलिड नहीं था या पुराना था, जिसके कारण रेलवे उसको एक्सेप्ट नहीं किया। तो उस कारणवश ओबीसी नॉट वेरीफाइड, मतलब उनका ओबीसी सर्टिफिकेट जो वो वेरीफाइड नहीं हो पाया, तो उसके संबंध में ये सूचना है। और दूसरी सूचना जो आपका है वो बायोमेट्रिक, यानी दोस्तों आप अंगूठा का निशान जो लगाते हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का समय होता है आपका, तो वो आपका बायोमेट्रिक होता है, तो वो आपका वेरीफाइड नहीं हो पाया, जिसके कारण ये दूसरी सूचना यहाँ पर जारी की गई है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ओबीसी वाला देख लेते हैं, उसके बाद सेकंड में हम बायोमेट्रिक वाला भी देख लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, Share कर दीजिएगा अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा लीजिएगा, ताकि फ्यूचर में जितनी भी वीडियो आए सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और साथ ही साथ दोस्तों, आप हमारे Official Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर दो हज़ार से ऊपर लोग अभी जुड़े हैं और वो वहाँ पर आपको Study Material, पीडीएफ, हर प्रकार की जानकारी, सूचना दी जाती है। तो दोस्तों, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब डायरेक्टली हम नोटिफिकेशन के चलते हैं। सो फ्रेंड्स, ये रहा वो पहला नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर, आप लोग देख रहे हो रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ पश्चिम मध्य रेल। और दोस्तों, ये आपको ओबीसी नॉट वेरीफाइड के अंतर्गत है। तो सूचना में क्या है दोस्तों, उसको हम डिटेल में पढ़ लेते हैं अब। तो केंद्रीकृत रोजगार सूचना सी ई एन दो ऑब्लिक दो अठारह के अंतर्गत ओबीसी नॉट वेरीफाइड आवेदकों के ओबीसी प्रमाण पत्र की जांच दस्तावेज एवं उम्मीदवारिता सत्यापन के समय की गई थी और यह पाया गया था कि कुछ आवेदकों द्वारा अधिसूचना के अनुसार ओबीसी प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं किया गया था एवं इन आवेदकों को ओबीसी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने के लिए तत्समय अतिरिक्त समय नहीं दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि ओबीसी ओबीसी सर्टिफिकेट जो आपको जमा करना पड़ता है डीवी के समय आपको ओबीसी का सारा सर्टिफिकेट आपको जमा करना पड़ता है। तो उस समय कुछ कैंडिडेट ऐसे पाए गए जो ओबीसी सर्टिफिकेट वहाँ सबमिट नहीं कर पाए किसी कारणवश, तो उनको फिर अधिक समय, उनको एक्स्ट्रा समय उस समय नहीं दिया गया था। उक्त संबंध में इस कार्यालय द्वारा दिनांक 12/11/2020 को जारी सूचना में उम्मीदवारों को केंद्रीकृत रोजगार अधिसूचना संख्या दो अब्लिक दो हज़ार अठारह में उल्लेखित प्रारूप में ओबीसी का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने के लिए दिनांक 27/11/2020 तक का समय दिया गया था। तो दोस्तों रेलवे ने एक बार उनको फिर से मौका दिया था और एक्स्ट्रा टाइम भी दिया था जो कि आपका 27/11/2020 तक का है। तो उस डेट तक बोला गया था कि आप लोग अपना जो ओबीसी सर्टिफिकेट वो जमा कर दीजिए। निम्न आवेदकों ने अधिसूचना संख्या दो अब्लिक दो हज़ार अठारह में उल्लेखित प्रारूप में ओबीसी का प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं किया। तो दोस्तों आप लोग यहाँ देख रहे हो ये जो लिस्ट है तो ये टोटल यहाँ पर 12 कैंडिडेट का यहाँ पर नाम रोल नंबर है। तो ये वैसे कैंडिडेट का है जो वहाँ पर एज पर नोटिफिकेशन जो फॉर्मेट था उस फॉर्मेट के अनुसार जो ओबीसी का सर्टिफिकेट होता है वहाँ पर जमा नहीं करवा पाए हैं। अब दोस्तों इसके संबंध में और क्या सूचना है तो उसको भी हम देख लेते हैं नीचे में। अतः निम्न आवेदकों को मेरिट के अनुसार समान वर्ग के उम्मीदवार के रूप में मान्य किया जाएगा। निम्न आवेदकों की सूची नियमानुसार है। तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि ये सारे कैंडिडेट जो ओबीसी सर्टिफिकेट वहाँ सबमिट नहीं कर पाए किसी कारणवश, तो इन सभी लोगों को, ये टोटल आपका 12 रोल नंबर है यहाँ पर, तो 12 लोगों को जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, इन सभी लोगों को अब ओबीसी में वहाँ पर कंसिडर नहीं किया जाएगा, इनको जनरल में वहाँ कंसिडर किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये आपका रोल नंबर है। तो इन लोगों का डीवी वगैरह सारा कुछ हो चुका है। तो उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द इन लोगों का पैनल लिस्ट भी आ जाए, लेकिन इन सभी लोगों को जनरल कैटेगरी में आप कंसिडर किया जाएगा। अब दोस्तों चलते हैं दूसरी नोटिफिकेशन में। सो फ्रेंड्स ये रहा वो दूसरा नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर, और ये दोस्तों वैसे कैंडिडेट का लिस्ट है, यहाँ देख सकते हो बायोमेट्रिक, जिनका बायोमेट्रिक डीवी के समय बायोमेट्रिक वेरीफाइड नहीं हो पाया था। तो सूचना में क्या है उसको हम डिटेल में अब देख लेते हैं। तो आवेदकों के अभ्यावेदन प्रतिवेदन के क्रम में अवगत कराया जाता है कि आपने केंद्रीकृत रोजगार अधिसूचना दो अब्लिक दो हज़ार अठारह के अंतर्गत लेवल वन के पद हेतु आवेदन किया था, जिसके तहत कंप्यूटर आधारित परीक्षा दिनांक सत्रह नौ दो हज़ार अठारह से सत्रह बारह दो हज़ार अठारह तक आयोजित की गई थी। शारीरिक दक्षता परीक्षा दिनांक पच्चीस तीन दो हज़ार उन्नीस से तीस तीन दो हज़ार उन्नीस एवं बाईस चार दो हज़ार उन्नीस से सात छः दो हज़ार उन्नीस तक दस्तावेज एवं उम्मीदवारिता सत्यापन के लिए बुलाया गया था। कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीटी शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी एवं दस्तावेज व उम्मीदवारता सत्यापन के दौरान आपसे biometric fingerprint thumb impression signature लिया गया था। तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि आपका इस इस डेट में आपका आपका एग्ज़ाम हुआ, उसके बाद पीईटी हुआ, उसके बाद डीवी हुआ। तो इस इन सारे क्रम में, सारे प्रोसेस में आपके जो थंब इंप्रेशन है वो लिया गया था, ठीक है। अब आगे देखिए क्या है, तो बायोमेट्रिक नॉट वेरीफाइड के संबंध में 28/9/2020 को सूचना जारी की गई थी। तो दोस्तों इसके संबंध में एक नोटिफिकेशन भी रेलवे ने जारी की थी आरआरसी वेस्ट सेंट्रल के ऑफिशियल वेबसाइट में 28 तारीख का डेट में, ठीक है, जिसमें आपको अपना पक्ष प्रस्तुत करने के लिए दिनांक 15/10/2020 तक का समय दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पर क्या कहते हैं, 15 तारीख तक का लास्ट डेट दिया गया था ताकि आप अपना वहाँ मौजूदगी और अपना सत्यापन आप करवा सको, जिसके विरुद्ध निम्न आवेदकों का अभ्यावेदन प्रतिवेदन इस कार्यालय में प्राप्त हुआ। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ देख रहे हो ये कैंडिडेट का लिस्ट है, टोटल इसमें 19 लोगों का रोल नंबर है और इनका पीटी आईडी है और रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर सारा कुछ है। तो इन सभी लोगों का वहाँ बायोमेट्रिक नॉट वेरीफाइड हुआ। और उसके बाद आगे देखिए क्या है, तो उपरोक्त आवेदकों के अभ्यावेदन प्रतिवेदन पर सूक्ष्म परीक्षण किया गया, जिसमें अधो हस्ताक्षरकर्ता ने निर्णय लिया है कि आपसे पुनः थंब इंप्रेशन, राइटिंग, सिग्नेचर के सैंपल लिए जाएं ताकि सूक्ष्म जांच की जा सके। तो दोस्तों यहाँ पर ये बड़ी खबर आ रही है कि ये सारे जो कैंडिडेट है, टोटल आपका 19 कैंडिडेट है, तो इन सभी लोगों को एक बार फिर से वेरिफिकेशन होगा। तो कैसे होगा, आपका थंब इंप्रेशन लिया जाएगा, आपका राइटिंग का सैंपल लिया जाएगा और आपका जो सिग्नेचर करते हैं तो वो सारा तीन चीज़ का यहाँ पर सैंपल लिया जाएगा और जिसकी जांच की जाएगी। जांच में अगर आप सही पाए जाते हो तो आपका पैनल लिस्ट में नाम आ जाएगा, उसके बाद आपको रेलवे में नौकरी मिल जाएगी। तो दोस्तों ये बड़ी खबर है, सो आप लोग अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसको Share कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स यही कंप्लीट नोटिफिकेशन थी जो RRB Bhopal west central railway की तरफ से आई थी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।